बिस्तक आपके लिए लाया है प्रेमियम मेंबर्शिप प्रोग्राम जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायते जिन में मार्केट न्यूसलेटर, लाइब चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ और भी बहुत कुछ, इस प्रेमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ट और प्लाटिन, जिनके शुरुवात मात्र 119 रुपे महिने से होती है, इससे जुड़ना भी बेहदासान है, बिस्तक के यूट्यूब चैनल पर जाए, जॉइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें, बस बन गए आप हमारे प्रेमियम मेंबर हैं, सुबा आँख खुलते ही नजर वाट्सअप पर जाती है, और देर रात तक वाट्सअप पर मैसेज या कॉल का सिलसला चलता रहता है, हालत ये है कि इसके बगैर रोज महरा की जिन्दगी जैसे ठप से पर जाती है, क्योंकि घर से लेकर दफ्तर तक तमाम बातें वाट्सअप के जरीये ही की जा रही है, दोस्तों से कुछ शेयर करना हो या उनसे बात करनी हो, इसके लिए वाट्सअप दुनिया वर में सबसे आसान और लोग प्रिये प्रैट्फॉर बन गया है, लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं कि वाट्सअप चुपके से हमारी बातें सुन रहा हो, यानि जब हम वाट्सअप का इस्तमाल नहीं कर रहे हो, अपने फॉन का भी इस्तमाल नहीं कर रहे हो, तब भी वाट्सअप चुपचा हमारी बातों को सुन रहा हो, असल में ए दारोप गंभीर है क्योंकि ये हमारी प्राइवसी से जुड़ा है। पहले आपको बताते हैं कि वाटसेप पर चुपके से बाते सुनने की शिकायत कैसे सामने आई है। ट्विटर में इंजिनिरिंग डारेक्टर फॉद डावरी ने एक ट्विट किया और बताया कि जब वो सो रहे थे तब भी वाटसेप उनके फॉन का माइक्रोफॉन यूज कर रहा था। है कि इसलिए हमें ऐसे एड देखते हैं जिसकी हम चर्चा कर रहे होते हैं लेकिन बाते सुनने का यही आरोप वाटसेप पर लगा है और वो भी सबूत के साथ। इसलिए दुनिया भर में इसे लेकर चर्चा है। जाने माने उध्योगपती और ट्वीटर के मालिक एलन मस्क ने डाबरी के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा है कि वाटसेप पर यकीन नहीं किया जा सकता। उधर डाबरी का ट्वीट देखते ही देखते वाइरल हो गया और करोडों लोगों ने उसे देख लिया। इसके बाद वाटसेप की तरफ से सफाई आई। ट्वीट करते हुए कहा गया वाटसेप पोस्ट करने वाले ट्वीटर इंजीनियर के संपर्क में हैं और दलील दी नियता को हर हाल में बनाये रखने का दावा करते हुए कहा है कि यूजर्स का अपनी माइक्रोफॉन सेटिंग्स पर पूर्ण नियंतरन है और जब यूजर्स माइक्रोफॉन का उपयोग करने की अनुमती देते हैं तो वाटसेप केवल कॉल करते समय या वाइस नोट्स या वीडियो रिकॉर्ड करते समय ही इसका उपयोग करता है और सभी तरह की बाचीप end-to-end encrypted होती हैं वाटसेप उन्हें नहीं सुन सकता लेकिन ये वाटसेप का दावा है जबकि सिर्फ डाबरी ही नहीं बलकि ट्वीटर पर कई लोगों ने माना है कि जब वो फॉन यूज न लेकर गंभीर हो गई है electronics and information technology राज्य मंत्री राजीव चंद्र शेखर ने ट्वीट किया कि ये गोपनियता का उलंगन है जो कतई सुईकार नहीं किया जाएगा हम तुरंत इसकी जाच करेंगे और निजी जानकारी को गोपनियता के किसी भी उलंगन पर कारवाई करेंगे भारत में WhatsApp users की संख्या करी 50 करोड है इससे समझा जा सकता है कि WhatsApp की पहुँच कितनी है लेकिन इस platform पर message के अलावा voice message और calling की सुविधा भी मिलती है जिसके लिए app में microphone की permission देनी होती है लेकिन क्या इस permission का गलत इसमाल हो रहा है क्या हमारी कोपनियता में सेंध लगाई जा यह सवाल गंभीर है जिसका जवाब जांच के बाद ही मिलेगा लेकिन तब तक सावधान और सतक रहना जरूरी है दोस्तों और रिष्टिदारों को सावधान करने के लिए हौन बजाना भी जरूरी है इसलिए सावधान रहें ष्टिव सावधान दोस्तों और सकुम बढाल जरूरी है